हाँ जी, क्या आपने कभी सोचा है आपका वेब browser caching कैसे करता है? जब भी आपने कभी देखा होगा फर्स्ट टाइम आप वेबसाइट लोड करते हो बहुत धीरे होती है और सेकंड टाइम करते हो बहुत तेज हो जाती है, क्योंकि आपका जो डेटा होता है वो कैशिंग से आ जाता है। पर कभी आपने सोचा है कि आप उसको कंट्रोल कैसे कर सकते हो? क्योंकि ब्राउजर अगर हमेशा कैश करके रहेगा, आप अगर लेटेस्ट अपडेट करोगे अपनी फाइल्स को तो वो आपको दिखेगी कैसे, मतलब एंड यूजर को दिखेगी कैसे फिर नई फाइल, अगर हमेशा कैश से ही डेटा आता रहेगा। तो आज जानते हैं आप कैसे कंट्रोल कर सकते हो वेब ब्राउजर की कैशिंग को। सबसे पहले समझते हैं कैशिंग होता क्या है। कैशिंग को सिंपली ऐसे समझिए कि आपने डेटा लाया, मतलब सर्वर से ब्राउजर डेटा लाया, उसने उसको स्टोर कर लिया अपने लोकल स्टोरेज में, मतलब या फिर अपने कंप्यूटर में, अपने ब्राउजर में, कहीं भी स्टोर उसने कर लिया। अब अगली बार जब भी आप सेम रिसोर्स मांगोगे, मतलब अगर आप गूगल डॉट कॉम पे गए, आप अगली बार दोबारा गूगल डॉट कॉम पे जाओगे तो ब्राउजर चेक करेगा क्या गूगल डॉट कॉम अपडेट हुआ है। अगर वो अपडेट नहीं हुआ है तो सीधा आपके जो भी डेटा आपके कंप्यूटर में है वहां से उठा के आपको दिखा देगा। अब इसका फायदा क्या होता है, मान लेते हैं आठ एम बी की फाइल है, मतलब आठ एम बी की फाइल डाउनलोड हुई है जो गूगल डॉट कॉम की थी। अब अगली बार आप वापस आओगे फिर आठ एम बी डाउनलोड करोगे तो उससे क्या होगा, आपका लोड टाइम इंक्रीज होगा, आपका यूजर एक्सपीरियंस बेकार होगा, मतलब आपके कस्टमर का, जो भी आपने वेब एप्लीकेशन बनाई है उसका जो भी कस्टमर होगा, जो भी उसको यूज करेगा, उसका एक्सपीरियंस बहुत बेकार होगा, क्योंकि हर बार वो आठ एम बी के लिए बहुत सारा टाइम लेगा। हम ये नहीं चाहते हैं, हम चाहते हैं अगर पहली बार टाइम ले तो ठीक है, सेकंड टाइम हम इंस्टेंट दिखा दे उसको, उस फाइल को स्टोर करके उसके कंप्यूटर में, क्योंकि कंप्यूटर से फाइल लाने में बिल्कुल चंद सेकंड्स लगते हैं, सेकंड्स भी नहीं मिली सेकंड्स लगते हैं, बहुत ही कम टाइम लगता है। इसको हम बेसिकली कैशिंग कहते हैं। अब देखिए, हम कैशिंग को दो जगह से कर सकते हैं। अगर आप वेब एप्लीकेशन बना रहे हो, आज की वीडियो वेब एप्लीकेशन के लिए हो रही है, सो हम उसको दो जगह से कर सकते हैं। एक होता है फ्रंट एंड, एक होता है बैक एंड। अब दोनों में से हम आज फ्रंट एंड पे बात करने वाले हैं, बैक एंड पे नहीं, तो बैक एंड को जाने देते हैं। फ्रंट एंड में भी डिफरेंट मेथड्स आते हैं, ठीक है। आज हम बात करने वाले हैं सबसे पॉपुलर मेथड जिसको हम कहते हैं HTTP caching. बाकी जो मेथड्स आते हैं उनमें आप सिंपल ये समझिए, एक हमारा आता है सर्विस वर्कर जिसमें हम कैशे की एपीआई यूज करते हैं, जिसकी मदद से हम कैश करते हैं डेटा को। सेकंड हमारा आता है लोकल स्टोरेज में हम खुद खुद उसको डेटा को रख दें, मतलब हम लोकल स्टोरेज यूज करें, उसको यूज करें और उसको हम दिखा दें, मतलब डेटा को अगली बार जब भी यूजर आए। थर्ड अप्रोच होती है सबसे ऑप्टिमाइज्ड अप्रोच और सबसे ज्यादा यूज होने वाली अप्रोच, जिसको हम कहते हैं HTTP caching. इसमें बैक एंड फ्रंट एंड दोनों को काम करना होता है, ठीक है। एज सच बैकएंड में कोड नहीं लिखा जाता है, मतलब कुछ कॉन्फ़िगरेशन होते हैं वो करनी पड़ती है बैकएंड पे, उसके मदद से ब्राउजर आपका जो फ्रंट एंड है वो कैशिंग को कंट्रोल करता है। वो कैसे कंट्रोल करते हैं उसको जानने के लिए अब चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। सो हम आ चुके हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे। अब देखते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में कि ब्राउजर आपके डेटा के साथ कैसे खिलवाड़ करता है। ओके, ठीक है। सो हमारे पास यहाँ पे देखिए कितनी सारी फाइल्स आई है, मतलब अनगिनत, अनगिनत तो नहीं है, मतलब बहुत सारी फाइल्स है। सो यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा होगा disk cache, memory cache, cache cache भरा हुआ है बहुत सारी फाइल्स के लिए। आखिर ये इसको हैंडल कैसे कर रहा है कैशे को ब्राउजर, अब वो देखते हैं, ठीक है। HTTP caching, जैसे कि मैंने आपको बताया था, एक मेथड है कैशिंग का जिसकी मदद से सर्वर ब्राउजर को बताता है, ठीक है, कि आपको कैसे कैसे कैशिंग करनी है। सो, जैसे कि मैं क्लिक करता हूँ इस जेएस फाइल पे, अब यहाँ पे देखते हैं इसके रिस्पॉन्स headers और रिक्वेस्ट headers. ओके, अगर आपको नहीं पता है रेस्पॉन्स हेडर और रिक्वेस्ट हेडर क्या होते हैं, अभी बताता हूँ। देखिए, जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूँ अभी, मैं कैसे बात कर रहा हूँ, शब्दों से बात कर रहा हूँ, है ना। आपको शब्द पता है, मेरे को शब्द पता है, तो हम दोनों इसलिए कम्युनिकेट कर पा रहे हैं। अब इस टेक्नोलॉजी पे, मतलब इस वेब एप्लीकेशन को सर्वर से कॉन्टेक्ट करना है, या फिर ये कह सकते हो कि ब्राउजर को हमारे सर्वर से कॉन्टेक्ट करना है, वो कैसे करेगा, उसको भी तो कुछ कम्युनिकेशन चाहिए ना आपस में बातचीत करने के लिए। वहां पे आता है रिक्वेस्ट हेडर और response header. Request header basically जो भी ब्राउजर भेजता है सर्वर को वो होता है, रेस्पॉन्स हेडर जो सर्वर भेजता है वापस ब्राउजर को वो होता है। सिंपल। सो अभी हम यहाँ पे चेक करते हैं रिक्वेस्ट और रेस्पॉन्स दोनों हेडर। सो रिक्वेस्ट हेडर में अभी आते हैं, रिक्वेस्ट हेडर यहाँ पे, okay. So request header simple simple है, इसमें कैशे का कोई लेना देना नहीं है। सिंपल आपको ये समझ लीजिए कि रिक्वेस्ट हेडर में इसने ये बताया कि ब्राउजर कौन सा है, ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है, और यहाँ पे भी बताया ब्राउजर कौन सा है। सो बेसिकली इतना इतना इसने बताया है। इसके ऊपर ऊपर आते हैं, यूए का मतलब होता है यूजर एजेंट, ठीक है, यूजर एजेंट की इसने इंफॉर्मेशन दी है। और ऊपर चलते हैं थोड़ा, हाँ, सो ऊपर जाके आपको एक टैग दिखेगा, टैग ही बोलते हैं क्या इसको, हेडर दिखेगा आपको, एक हेडर दिखेगा, इसको कहते हैं cache control. Okay, cache control basically एक हेडर है जो सर्वर भेजता है ब्राउजर को, ब्राउजर फिर उसको समझता है, फिर उसके अकॉर्डिंग कैशे करता है मतलब आपकी फाइल को। ओके, सो यहाँ पे दिख रहा है आपको मैक्स एज लिखी है इतनी सारी, जो ये मिली सेकेंड्स में होती है मैक्स एज, और ये लिखा है पब्लिक। अब ये एक है क्या, ये पब्लिक मैक्स एज इतना, अब ये समझते हैं ये सारे के सारे पॉइंट्स, ठीक है। अभी तक मैंने आपको बताया कि हमेशा सर्वर रेस्पॉन्स हेडर भेजता है cache-control करके, उसके अंदर कुछ डेटा भेजता है। अब वो डेटा क्या क्या भेज सकता है वो देखते हैं। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ बहुत ही खूबसूरत डॉक्यूमेंट में, एम डी एन डॉक, बहुत ही बढ़िया डॉक लिखते हैं ये, बिल्कुल डिटेल में लिखते हैं। हाँ, अब मैं आ चुका हूँ एम डी एन डॉक पे। अब थोड़ा मैं नीचे जाता हूँ तो यहाँ पे देखिए आपको सबसे पहले मैक्स एज दिखेगा। मैक्स एज सिंपली आपको, आपको नहीं मतलब ब्राउजर को ये कहता है कि कितने टाइम तक वो उस कैशे को रख सकता है। सिंपल, जैसा कि इसका नाम बताता है मैक्स एज, उस कैशे की कितनी लाइफ है वो बेसिकली मैक्स एज होता है। जैसे यहाँ पे जब भी डेटा आया होगा उसके इतने मिली सेकेंड्स बाद डेटा एक्सपायर हो जाएगा, तो ब्राउजर को नया डेटा लाना पड़ेगा, कैशे फिर वो यूज नहीं कर सकता है। सिंपल ये रूल है। ओके, अब वापस जाते हैं cache-control पे। ऐसे ही हमारे पास काफी सारे वैल्यूज आती है, जो जो मेन वैल्यूज है वो मैं आपको बताता हूँ। नेक्स्ट वैल्यू आती है हमारे पास नो कैशे। नो कैशे का मतलब ये नहीं होता कि कैशे मत करना, बिल्कुल मत करना। इसका मतलब ये होता है कि पहले कैशे लाने से पहले तुम पहले सर्वर से पूछो, ओके सर्वर क्या तुम्हारे पास कोई नई फाइल है, मतलब कोई नया डेटा है इस फाइल में, अगर नहीं है तो मैं कैशे दिखा देता हूँ। सिंपली ये मतलब होता है नो कैशे का।
अब जो मतलब आपने नो कैशे का समझा था ना, वो मतलब नो स्टोर का होता है। नो स्टोर कहता है भाई कैशे मत करो इसका, आप सिंपली डेटा लाओ, हर बार डेटा लाओ, आपको कैश नहीं करना है, ये इंपॉर्टेंट फाइल है, ओके। ये होता है इसका सिंपल रूल। इसके बाद दो और हमारे पास मेन आते हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। एक हमारे पास आता है पब्लिक, एक हमारे पास आता है प्राइवेट, ठीक है। सर्वर है, ब्राउजर है, इसके बीच में काफ़ी सारी लेयर आती है। जैसे कि एक तो आपका इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर हो गया, ठीक है, वो भी कैश कर सकता है आपके डेटा को अगर वो चाहे तो। तो बेसिकली प्राइवेट ये कहता है आप यहाँ पे इसको स्टोर ना कराओ, आईएसपी या बीच में कहीं भी, ये एंड टू एंड स्टोर होना चाहिए। मतलब यहाँ सर्वर से निकला, यहाँ पे स्टोर होना चाहिए जो लास्ट में यूजर है, मतलब वेब ब्राउजर पे, बीच में कहीं भी स्टोर नहीं होना चाहिए डेटा। सो बेसिकली हम प्राइवेट को तब यूज करते हैं जब हम यूजर की इन्फो भेजते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हमने कोई ऐसा डेटा भेजा है जो यूजर से स्पेसिफिक है, जैसे मैं, मेरा नाम भेजा है आपने ऋतिक चौहान, तो आप चाहेंगे वो मेरे ब्राउजर में ही स्टोर हो। वो अगर आईएसपी पे स्टोर हो गया, किसी और यूजर ने सेम एपीआई हिट करी और आज आप, जो आपका इंटरनेट प्रोवाइडर है उसने वहां से डेटा वापस भेज दिया, तो ये गलत होगा, क्योंकि उसको मेरे बारे में पता चल जाएगा कि ऋतिक चौहान है, उसका मोबाइल नंबर ये है, मतलब सारी डिटेल पता चल जाएगी। तो इसलिए प्राइवेट हम यूज़ करते हैं जिससे हम उसको बता सके ब्राउजर को कि भाई सिर्फ आपको ही रखना है ये डेटा और किसी को नहीं देना है, आईएसपी वगैरह किसी को नहीं देना है, बीच में कोई भी है। पब्लिक होता है इसका अपोजिट। पब्लिक क्या कहता है? पब्लिक कहता है यार पूरी, मतलब जैसे हमने अमेजोन डॉट इन हिट किया है ना, सो आप इसमें पब्लिक लिख सकते हो, ठीक है। अब जैसे कि आप नीचे देख भी सकते हो यहाँ पे पब्लिक लिखा हुआ था, तो वो कहता है यार किसी को भी दो, हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है, चाहे आप आईएसपी को दो, चाहे आप राउटर को दो, किसी को भी दो, बीच में जो भी आ रहा है आपको डेटा देना है तो दे दीजिए, वरना मत दीजिए, ठीक है। पब्लिक होने के बाद कोई मतलब नहीं बनता है, मतलब कहीं भी स्टोर हो सकता है वो, उसकी कोई सिक्योरिटी नहीं रहती है, तो उसको कोई भी स्टोर कर सकता है, कहीं से भी आ सकता है डेटा। अब यहाँ पे एक बात जानने वाली है पब्लिक और प्राइवेट में, आजकल मोस्टली वेबसाइट्स HTTPS करती है, है ना। यहाँ पे देखिए, अगर मैं यहाँ पे देखूँ HTTPS protocol follow करती है। HTTPS क्या कहता है? आपका डेटा सिक्योर रहेगा, आप कुछ भी करो, एंड टू एंड एनक्रिप्ट रहेगा, सिर्फ लास्ट यूजर आपका देख, डेटा, डेटा देख पाएगा। अब आप ये सोच रहे होंगे अगर हमने cache-control पब्लिक यूज किया है तो ये डेटा तो कोई भी स्टोर कर सकता है बीच में, तो ये प्राइवेट कैसे हुआ, है ना। तो जो अब आजकल मोस्टली वेबसाइट्स पे हम पब्लिक यूज कर रहे हैं वो एज इट इज पहले की तरह यूज नहीं होता है। मतलब पहले हम इसको ऐसे यूज करते थे कि बीच में कैश हो जाता था, वो आ जाता था डेटा। अब कैशिंग एंड टू एंड ही होती है मोस्टली, जितना मैंने ब्लॉग्स में पढ़ा है। सो जो पब्लिक कैशिंग होती है जो बीच में होती थी प्रॉक्सीज पे, आईएसपी वगैरह पे, वो अब बंद हो चुकी है। सो काइंड ऑफ आप कह सकते हैं कि पब्लिक लगाना सिर्फ उन ब्राउजर के लिए अभी सही है जो पुराने ब्राउजर है, या फिर जो वेबसाइट्स आपकी अभी पुरानी चल रही है, या फिर HTTP पे चल रही है। अब देखिए cache-control के अंदर इतनी सारी वैल्यूज हमने देख ली, बट अभी तक हमें ये समझ में नहीं आया है कि इतनी सारी वैल्यूज यार बनाई क्यों गई है, कोई दो तीन वैल्यूज क्यों नहीं बना दी, है ना। हर एक केस स्पेसिफिक होता है और हर एक वैल्यू एक स्पेसिफिक केस के लिए बनी गई है, उसको हम थोड़ी देर में जानेंगे, ठीक है। अभी के लिए हम एक और नया हेडर है उसको देख लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट रिस्पॉन्स हेडर हमारे पास आता है Etag. Etag को आप बेसिकली ऐसा समझिए, ये एक वर्जन है, ठीक है। मान लेते हैं आपने भेजा है वन, इसका मतलब होगा आपका जो अभी फाइल का वर्जन है, करंट वर्जन है, वो है वन।
और फिर आपने भेजा टू, तो इसका क्या मतलब हुआ कि आपका फाइल का जो वर्जन है वो है टू, ठीक है। उसके बाद थ्री भेजा थ्री, इससे पता चलता है कि आपका फाइल का कौन सा वर्जन चल रहा है, ठीक है। इससे फायदा ये होता है अब ब्राउजर को सर्वर से जाके पूछने की जरूरत नहीं होगी कि भाई क्या ये जो मैंने आपने फाइल भेजी है या मैं जो फाइल अभी कैशे से लाया हूँ ये लेटेस्ट है, वो खुद पता कर लेगा। जैसे ही रेस्पॉन्स हेडर आएगा वहां पे Etag दिखेगा, उसको खुद पता चल जाएगा। Etag के अलावा एक और हमारे पास रेस्पॉन्स हेडर आता है लास्ट मॉडिफाइड करके, वो काइंड ऑफ डेप्रिकेट कह सकते हो, हो चुका है, अब वो इतना यूज नहीं होता है और ज़्यादातर अब जितने ब्राउजर है वो बहुत स्मार्ट हो चुके हैं, तो वो खुद की कैशिंग स्ट्रेटेजीज लगाने लगे हैं। मतलब लास्ट मॉडिफाई को और मोस्टली यूज़ नहीं करता है कोई, इसलिए मैं उसके बारे में आज बात नहीं कर रहा हूँ। अभी के लिए Etag और cache-control पे आ, बात करते हैं। अब समझते हैं कौन सी वैल्यू आपको कहाँ पे यूज़ करनी चाहिए। देखिए हमारे पास नॉर्मली कितनी फाइल होती है, हमारे पास एच टी एम एल फाइल होती है, हमारे पास जे एस फाइल होती है, हमारे पास सी एस एस फाइल होती है, ठीक है। एच टी एम एल फाइल में हमारे पास सब कुछ हो रहता है कि हमें कौन सी जे एस फाइल डाउनलोड करनी है, कौन सी सी एस एस फाइल डाउनलोड करनी है, या फिर कौन सी बाकी चीज़ें डाउनलोड करनी है, ठीक है। मतलब जो फॉन्ट फाइल वगैरह होती है बाकी सारी डाउनलोड करनी होती है। सबसे पहले बात करते हैं हम एच टी एम एल के लिए। एच टी एम एल फाइल में आप दिमाग में लगाइए, अगर हमने एच टी एम एल फाइल को स्टोर कराया और हमने उसमें मैसेज दे दी कि पाँच दिन तक भाई अपडेट मत होना, ठीक है, तो अगर हमने पाँच दिन तक H T M L file update ही नहीं करी और हमने जो अपने जो सर्वर है वहाँ पे एच टी एम एल फाइल को फाइल को अपडेट कर दिया एक नई रिसोर्स डाउनलोड करने के लिए, तो यहाँ पे तो रिसोर्स डाउनलोड होगा ही नहीं। सो max-age यहाँ पे यूज नहीं आ पाएगा, क्योंकि एच टी एम एल फाइल एक ऐसी फाइल है जो बाकी सारे resources को डाउनलोड करती है, हमें ये हमेशा लेटेस्ट चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या यूज कर सकते हो, आप ये कह सकते हो कि cache-control, अच्छा मैं यहाँ क्यों कर रहा हूँ, मैं सीधा हेडर में जाके करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे cache-control है, इन्होंने नो कैशे लिखा है, ठीक है, बिल्कुल सही लिखा है। नो कैशे बेसिकली ये करेगा कि भाई पहले वैलिडेट करो बैकएंड पे जाके, मतलब सर्वर पे जाके कि ये फाइल सही है या नहीं है। अगर सही नहीं है तो फिर वहां से नई फाइल लाओ, ठीक है। सबसे सिर्फ आपको ये करने की जरूरत है और कुछ करने की जरूरत नहीं है इसमें। एच टी एम एल फाइल को बेसिकली हम cache-control में नो कैश ही रखते हैं, जिसका मतलब यही होता है कि भाई जब भी आप इस फाइल को दिखाओ ना, जाके पहले पूछो सर्वर से कि नई फाइल है ना, क्योंकि हमें resources हमेशा लेटेस्ट चाहिए, ठीक है। सो यहाँ पे हमने नो कैशे यूज किया है, परफेक्ट। और उसके बाद हम एक और काम कर सकते हैं, Etag. यहाँ पे अगर Etag है या नहीं है ये नहीं पता मेरे को, हाँ तो यहाँ पे Etag नहीं है। सो Etag से हम क्या कहेंगे, मतलब बेसिकली ब्राउजर को बता देंगे कि देखो ये वर्जनिंग है वन, ठीक है। अब नेक्स्ट टाइम अगर वर्जनिंग टू आ गई, ऑटोमेटिकली ब्राउजर को पता चल जाएगा कि यार ये तो नई फाइल आई है, तो मेरे को नई फाइल डाउनलोड करनी होगी, तो वो पुरानी फाइल को भेजेगा ही नहीं, मतलब पुरानी फाइल को दिखाएगा ही नहीं, वो Etag की मदद से नई फाइल दिखा देगा। तो एच टी एम एल में नो कैशे और Etag यूज करना इनफ है, मोर देन इनफ है। अब बात करते हैं जे एस, सी एस एस और एच टी एम एल। अब यहाँ पे देखो दो अप्रोच आती है। पहली आती है कि आप नॉर्मल वेबसाइट डिप्लॉय कर रहे हो, ठीक है। दूसरी आती है आप रिएक्ट वेबसाइट डिप्लॉय कर रहे हो या फिर कोई बेसिकली कोई बंडलर यूज कर रहे हो, जैसे कि वेब पैक आता है, ओके। अब जैसे मैं आपको फोन पे डॉट कॉम दिखाता हूँ, यहाँ पे अगर मैं नेटवर्क पे जाता हूँ और यहाँ पे जे एस फाइल पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हर एक पेज के लिए एक नई फाइल है। देखो component S R C component component component, ठीक है। आपको एक चीज़ दिखेगी, जब भी मैं इस पर क्लिक करता हूँ यहाँ पे एक रैंडम हैश जनरेट हो रहा है, राइट, रैंडम हैश जनरेट हो रहा है, ठीक है। तो आपको अगर नई फाइल अपडेट करनी है, मतलब इसमें नए चेंजेस लाने हैं, तो क्या आप एक काम नहीं कर सकते हैं, सिंपल इस हैश को चेंज कर दीजिए, ठीक है। अगर हैश चेंज हो गया तो ऑब्वियसली आपको उसका कैशे तो मिलेगा ही नहीं, क्योंकि वो नई फाइल है, वो ऑब्वियसली नई डाउनलोड ही होगी, तो नई फाइल का कैशे मिलेगा नहीं, तो ब्राउजर को नई फाइल डाउनलोड ही करनी पड़ेगी और उसको डाउनलोड करके दिखानी पड़ेगी। तो एक ये तरीका होता है, बेसिकली आप हैशिंग यूज कर सकते हो नेमिंग में। जब भी आप बिल्ड करते हो, जब भी आप इसको किसी फाइल को दिखाओगे, हैशिंग करके भेज दीजिए उसका रैंडम नाम, और जब भी नया वर्जन लाओगे तो रैंडम नाम करके भेज दीजिए। अब इस केस में आप cache-control कुछ भी करो, क्योंकि आपको पता है जब भी आपकी लेटेस्ट फाइल आएगी उसका नाम चेंज हो जाएगा तो वो दिखेगी ही, तो cache-control कुछ भी रखिए कोई दिक्कत नहीं है। सेम हमारा जाता है इमेज में, सेम हमारा जाता है सीएसएस में। आप हैशिंग करिए, आराम से जिंदगी आपकी सही हो जाएगी। इसके लिए पर आपको फ्रेमवर्क लाइब्रेरी बेसिकली एक बंडलर चाहिए होगा जो आपकी सारी फाइल्स को आपस में बंडल कर दे और उसको ब्राउजर पे दिखा दे। और सेकंड अप्रोच हमने बोली थी कि आप बंडलिंग नहीं करते हो, आप बंडलर कोई यूज नहीं करते हो, वेबपैक वगैरह यूज नहीं करते हो, ठीक है। अब उस केस में क्या होता है वो देखते हैं। अब अगर आप हैशिंग यूज नहीं कर रहे हो तो आपको जो जो यूज करने हैं वो अब मैं बताता हूँ आपको। तो आप बेसिकली क्या कह सकते हो, देखो आपके पास दो अप्रोच आती है। पहली, अगर वो यूजर की इन्फो लेता है वो चीज़, मतलब जो अगर आपने एपीआई भेजी है या फिर आपने कोई ऐसी फाइल भेजी है जो यूजर स्पेसिफिक है, तो ऑब्वियसली आपको प्राइवेट में उसको कैश करना ही होगा, ठीक है, प्राइवेट में उसको कैश करना होगा। अगर नहीं है तो आपको उसको पब्लिक में कैश करना होगा। अब आपके पास बंडलर नहीं है, ठीक है, तो मतलब आप हैशिंग का यूज नहीं कर सकते हो। अब यहाँ पे क्या होगा, आपको दो अप्रोच आती है यहाँ पे फिर से। तो एक तो आता है आप ऐसी फाइल दिखा रहे हो जो एक स्पेसिफिक यूजर के लिए है, तो वहां पे आप क्या करोगे, आप यूज करोगे प्राइवेट, ठीक है। अब एक बार ऐसी अप्रोच आएगी कि आपको जनरली वेबसाइट दिखानी है, जैसे फोन पे डॉट कॉम है, सब यूजर के लिए है, तो वहां पे आप यूज कर सकते हो पब्लिक, ठीक है। ये आपके ऊपर रहेगा, आपको कौन सा डेटा दिखाना है उसके लिए आपको पब्लिक प्राइवेट करना है, ओके। अब मैं इसको जैसे पब्लिक, इसको प्राइवेट को हटा देता हूँ, मैं चाहता हूँ कि ये हर जगह स्टोर हो। इसके बाद आप क्या कर सकते हो, max-age डिफाइन कर सकते हो। बेसिकली इतनी एज तक हमारा डेटा रहना चाहिए, और जैसे ही इसको, ये एज खत्म हो जाए आपको वैलिडेट करना होगा, मतलब वापस लाना होगा डेटा। अब यहाँ पे एक दिक्कत आती है, अब हमने 3600 मिली सेकंड बाद, मतलब 3600 तो बहुत कम हो गए, इसको ज़्यादा कर देते हैं, तो इतने मिली सेकंड से पहले ही हमने डेटा अपडेट कर दिया, ब्राउजर को पता नहीं चलेगा ना, बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि डेटा अपडेट हुआ है नहीं हुआ है। तो आपको क्या करना है, आगे लिखना है मस्ट रीवैलिडेट। ये बेसिकली ये कहता है कि भाई सर्व कर दो इस max-age में, पर एक बार मेरे से ज़रूर पूछ लो। मतलब सर्वर बोलता है कि मेरे से पूछ लो क्या ये फाइल लेटेस्ट है, अगर है तो ठीक है, अगर लेटेस्ट नहीं है तो भाई मेरे से नई फाइल लो और इसको मत दिखाओ। ये होते हैं सारे जितने भी हमारी वैल्यूज होते हैं cache-control के अंदर। सो, आज का मैं एक बार कंक्लूजन दे देता हूँ। बेसिकली cache-control और Etag ये दो चीजें होती है जो सर्वर आपको भेजता है, मतलब फ्रंट एंड पे, और ब्राउजर उसकी मदद से सारी कैशिंग करता है। अगर आपको ज्यादा जानना है इसके बारे में तो डिटेल में आपके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में एमडीएन डॉक लिख दूंगा, उसका लिंक दे दूंगा बेसिकली, और Etag का लिंक दे दूंगा। आप दोनों को जाइए पढ़िए, आपको मजा आएगा। आप सभी इंजीनियर्स के लिए हमने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है जिसको हमने semicolon guy नाम लिया है। सो, उसको ज्वाइन करने के लिए आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा या फिर कमेंट में सबसे फर्स्ट कमेंट में आपको लिंक मिलेगा, वहां पे जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। वहां पे मैं अपडेट देता रहता हूँ, बिहाइंड द सीन्स देता रहता हूँ, और जो ब्लॉग्स मैं पढ़ता हूँ खुद और मेरे को अच्छे लगते हैं वो मैं वहां पे शेयर करता रहता हूँ। तो वहां पे जाइए रियल टाइम अपडेट्स के लिए, और बाकी जितने भी ब्लॉग्स वगैरह होती है अपनी नॉलेज को बढ़ाने के लिए आज ही ज्वाइन करिए व्हाट्सएप का चैनल। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आपको ये वीडियो भी बिल्कुल पसंद आएगी, जिसमें मैंने बताया कि आप अगर अभी जॉब कर रहे हैं तो अगली जॉब में कैसे जाए। मैंने काफी लोगों से बात करी है, उनको बहुत दिक्कत आती है करंट जॉब करते हुए दूसरी जॉब में कैसे जाए। तो इस वीडियो को देखिए जाके, इसमें मैंने बहुत सारी ट्रिक्स एंड टिप्स बताई है जिसकी मदद से आप नई जॉब ले सकते हो अच्छे पैकेज के साथ। उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो अभी सब्सक्राइब करिए, नहीं पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए क्या आपको बेकार लगा और क्या आपको और चाहिए, मतलब आगे फ्यूचर में कंटेंट क्या चाहिए। आज की वीडियो में इतना ही। सेमीकोलन।